सभी भाइयों को नमस्कार, सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल Yadav Dairy Farm पे। Yadav Dairy Farm रेगुलर अच्छे पशु दिखाने का जो एक माध्यम मात्र या एक प्रयास जो कर रहे हैं, उसमें रूटीन से वीडियोस लेके आ रहे हैं। उसी प्रयास में आज की वीडियो हम आपके अपने फार्म Yadav Dairy Farm से लेके आ रहे हैं। मैं बताना चाहूँगा सबसे पहले जो एड्रेस बताना चाहूँगा, हमारा जो फार्म है Yadav Dairy Farm, गांव खेड़ा thru, District.Jhajjar, तहसील मातनहेल, Haryana से वीडियो हम लेके आ रहे हैं। Haryana जिसको मुर्रा की खान माना गया है और एक से एक शानदार नायाब नगीने कैमरे के सामने निकल के बार बार आ रहे हैं। तो सबसे पहले जो भाई हमारी इस वीडियो को पहली बार देख पा रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और जो भाई साथ में फेसबुक पेज पे देख पा रहे हैं वो पेज को लाइक करें ताकि वहाँ भी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे या पहुंचता रहे। तो आज हम अपने फार्म से ही, जैसे हमने रेकमेंड किया था कि सेकंड टाइमर जोटी काफ़ी बड़े अडर की, इतना शानदार अडर शायद किसी किसी पशु में हम कहेंगे कि कुदरत ने, जो मालिक ने बिल्कुल फुर्सत से इसका अडर बनाया। थनों में स्पेस, थनों की क्वालिटी, चुआई एक नंबर की। तो इसमें हमने बताया था तीन से चार दिन की ब्याई हुई और जैसे ही खींच से खाली हुई है, खाली होने के बाद मौके पे इसमें तेरह लीटर दूध बताया था, जबकि हमने ये कहा था कोई भी भाई अगर लेता है तो बारह लीटर दूध मान के लिए। हाइट लेंथ काफ़ी अच्छी, अडर क्वालिटी मैं कहूँगा कि शायद किसी किसी पशु की मिलेगी। छः दांत, दूसरा ब्यात, साथ में मेल काफ, बिल्कुल जो कलर है वो बिल्कुल जेड ब्लैक है और अडर आप देख रहे हैं पीछे से अब भी आपको दिखाई पड़ रहा है, जबकि पशु खुल के चलता है तो कंप्लीट दिखाई पड़ता है। तो आज हम इस जोटी की जो मिल्किंग वीडियो आपको दिखा रहे हैं और हमारा एक प्रयास है कि तकरीबन जो वीडियोज़ कवर हों उसमें सभी भाइयों से हम ये रिक्वेस्ट करते हैं कि पशु बच्चा देने के बाद ही लें, क्योंकि पहले पूरी पेमेंट लगा के गब्बन पशु अगर हम ख़रीदते हैं तो वो कहीं ना कहीं घाटे का सौदा है, क्योंकि अगर किसी भी कारणवश जो पशुधन है उसमें बच्चा देने में दिक्कत हुई या फिर बाद में जेर डालने में दिक्कत हुई या फिर बाद में जब चुआई करते हैं तो नीचे से कच्ची निकलती है, तो बहुत एक लंबा सिस्टम हो जाता है, क्योंकि हम बड़ी उम्मीद और उसके साथ उसको अच्छा घी तेल देते हैं और फिर वो बच्चा देती है, फिर गलत निकलती है, तो पूरे पैसे देने के बाद फिर कोई जवाबदारी पिछला ओनर भी नहीं लेता। तो जब भी हमारे यहाँ से वीडियो आएगी आपको प्रेग्नेंट पशु की वीडियो काफ़ी कम, शायद अब तक एक से दो पशु, वो भी हमारे देखे हुए पशु थे जिनको हमने ख़रीदा है और गब्बन भैंस हमने बेची नहीं, जबकि अपने फार्म पे बच्चा देने के बाद ही सेल करते हैं। तो कोई भी भाई इस जोटी को ख़रीदना चाहता है, उम्मीद ये है कि सत्रह किलो दूध जोटी निकाल देगी। पहले ब्यांत में चौदह, साढ़े चौदह किलो दूध इसने निकाल रखा है। ये देख सकते हैं आप, डेढ़ किलो से ऊपर अगाड़ी है, तकरीबन दो, डेढ़ से दो किलो की। जब पूरे दूध पे होगी तो तकरीबन ढाई पौने तीन किलो की अगाड़ी निकालेगी। और चुआई बिल्कुल सॉफ्ट है, क्योंकि मिल्किंग वीडियो है ना, एक ऐसा माध्यम है, मिल्किंग वीडियो जब कोई भी पशुपालक देखता है तो आप स्वभाव का अंदाज़ा लगा सकते हैं, बिल्कुल शांत स्वभाव की। चुआई काफ़ी मोटी और फोली चुआई है। खाने पीने में एक नंबर की है। जहाँ से खरीदी थी इसकी जो ओरिजिनल रिपोर्ट, लंबे टाइम दूध दिया है और साढ़े चौदह लीटर दूध इसने फर्स्ट टाइम में निकाल रखा है। बिल्कुल शांत स्वभाव की, खाने पीने में काफ़ी अच्छी है। काफ़ी बार जो सेल परचेज में पशु आता है, एक दो दिन दाना कम लेता है, लेकिन इसने बिल्कुल भी नई जगह नहीं मानी। और इस तरह का जो पशुधन है वो क्या पता तीन लाख दो लाख वाली भैंस का भी इतना शानदार अडर नहीं मिलेगा जितना इसका है। तो और जो पशु होता है वो मेन अडर क्वालिटी पे या फिर हम कहेंगे दूध पे तय होता है, क्योंकि अगर दूध बीस किलो और पीछे से अडर ही ना दिखे और दूध सोलह किलो सत्रह किलो और अडर की क्वालिटी ऐसी हो कि एक आकर्षण का केंद्र बन जाए, जहाँ से भी पशु निकले वो सभी की चर्चा में रहेगा कि भाई हाँ पशुधन है। और Yadav Dairy Farm शुरुआत से ही अच्छे पशुओं के सिलेक्शन के मामले में हमने कभी भी लापरवाही नहीं की है। साथ में एक चीज़ हम हर बार बोलते हैं कि कोई भी भाई वीडियो देख के पशु लेता है तो जाके देख के पशु ले, क्योंकि काफ़ी बार हमने देखा है कि अच्छे पशु हैं वो भी थोड़ी बहुत हरकतबाजी कर देते हैं। चुवाई आपको दिखाई पड़ रही है, अंगूठे जितनी मोटी चुवाई। और जो भाई घर रखना चाहते हैं एक भैंस, उनके लिए मैं कहूँगा कि बहुत ही शांत स्वभाव की भैंस है। और सोलह सत्रह किलो दूध अगर ये निकालती है तो बहुत है, क्योंकि मैं कहूँगा सोलह सत्रह किलो दूध की भैंसें हैं वो काफ़ी अच्छी होती है, लंबे टाइम दूध देती हैं। बीस किलो पच्चीस किलो वाली भैंसें दूध लास्ट में दो तीन महीने के बाद उतने ही दूध पे आ जाती हैं, दो महीने के बाद ज़्यादातर सोलह पंद्रह सत्रह पे। लेकिन जो इस तरह की भैंसें हैं सोलह पंद्रह या सत्रह वाली, वो ज़्यादा से ज़्यादा एक डेढ़ किलो दूध डाउन करती हैं जब प्रेग्नेंट हो जाती हैं। तो ये जोटी बिक्री के लिए उपलब्ध है। अभी फ़िलहाल इसको हम एक किलो खड़ी सुबह दे रहे हैं, एक किलो शाम को, न कोई दाना, क्योंकि जब पूरे कड़ या मेले से लग जाएगी उसके बाद में जब दाना स्टार्ट करेंगे उस टाइम पे हम उम्मीद करते हैं कि दूध भी अच्छा निकालेगी। और दूध चाहे एक किलो कम दे दे, स्वभाव काफ़ी शांत है। वीडियो हम वीडियो के माध्यम से एक चीज़ और बताना चाहेंगे कि सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसने हर उस पशुपालक को पशुधन दिखाने का, ख़रीदने का, बेचने का एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिसके ऊपर हर भाई का पशु बिकता है और अच्छे जो पशु हैं वो देखने को भी हमारे भाइयों को मिलते हैं।
काफ़ी भाई हैं अदर कंट्री वीडियो देखते रहते हैं, काफ़ी कमेंट भी करते हैं, काफ़ी बार फ़ोन कॉल भी आते हैं, नहीं भी उठा पाते। और आर्मी डिफेंस से जो फौजी भाई हैं वो भी काफ़ी फ़ोन कॉल करते हैं, पशुधन के लिए धन्यवाद करते हैं, पशुओं की मैं कहूँगा सराहना करते हैं कि इतने अच्छे पशु दिखाए। तो ये सब आप भाइयों का प्रेम है, क्योंकि नेटवर्क आप भाइयों के कारण चल रहा है, आप हमसे जुड़े हुए हैं तो हमारा भी हौसले बुलंद हैं कि हम अच्छे से अच्छा पशु दिखाएं, चाहे वो कितनी भी दूरी पे हो। तो उसी प्रयास में हम रेगुलर एक या दो वीडियो आपको दे रहे हैं ताकि आपको अच्छा पशु सिलेक्शन करने का मौका मिले। भैंस बिक्री के लिए उपलब्ध है, कोई भी भाई इसे ख़रीदना चाहता है या इसके बारे में और भी डिटेल से जानना चाहता है तो मेरा मोबाइल नंबर रेगुलर चल रहा है, एड्रेस मैं कंफर्म करवा चुका हूँ। और हमारे फार्म पे तकरीबन रेगुलर पाँच सात भैंसें रखते हैं, नए पचास साठ भैंसों का फार्म है, क्योंकि ज़्यादा पशुओं में वो केयर नहीं हो पाती, तो पाँच या सात भैंसें जो बिल्कुल परफेक्ट सिलेक्टेड भैंसें लेते हैं, क्योंकि पचास साठ में तो गलत पशु भी आ जाए, लेकिन पाँच या चार खरीदने वाला हमेशा अपना पशु देख के जांच के लेगा। तो मिल्किंग जैसा हमने बताया मिल्किंग कंप्लीट हो चुकी है, आप भाइयों के सामने माप के दिखा दिया जाएगा। थोड़ा दूध बच्चे को छोड़ दिया गया है, क्योंकि आधा लीटर दूध अभी बच्चे को छोड़ा है, दूसरी टाइम में थोड़ा ज़्यादा पिला देंगे, क्योंकि आजकल जो भाई दूध देखते हैं वो अगर सौ ग्राम भी कम होना तो मानते नहीं, क्योंकि जो दिखता है वो बिकता है। तो ट्रांसपोर्ट की सुविधाएं भी हमारे पास उपलब्ध हैं, काउंटिंग आप खुद कर सकते हैं कि कितना लीटर ये दूध अभी दिखाती है। बिल्कुल मात्र तीन या चार दिन की ब्याई हुई कच्ची सुई है और मौके पे दूध तेरह लीटर दूध तैयार है। तो कोई भी भाई अगर ख़रीदना चाहता है, ऑल ओवर इंडिया कहीं भी हम ट्रांसपोर्ट की सुविधाएं उपलब्ध हैं। ऑनलाइन अगर पेमेंट करता है तो चुवाई की फुल गारंटी होगी इसके नीचे से, क्योंकि साफ़ सुथरे जो पशु रेगुलर हम ख़रीद के लेके आ रहे हैं और ऑल ओवर इंडिया हमारी सप्लाई है। अभी पीछे भी हमने एक भैंस पंजाब फतेहगढ़ साहब में भेजी है, परमजोत हैं हमारे दोस्त हैं, उनके बेटे परमजोत, उनके फार्म पे गई है और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया कि अभी भी प्रेजेंट में वहाँ पे जो वो दूध है तकरीबन हमने उनको बताया था सत्रह लीटर, लेकिन उन्होंने कहा कि अट्ठारह लीटर दूध अभी निकाल रही है। साढ़े छः लीटर दूध तेरह लीटर हमने रेकमेंड किया था। ये भैंस भरी हुई फिर से दिखा रहे हैं लास्ट में, और जो काफ है इसका वो अंदर बंधा हुआ है दूसरी साइड। तो कोई भी भाई खरीदना चाहता है वो संपर्क कर सकता है। सभी भाइयों को मंजीत यादव की तरफ से नमस्कार, सत श्री अकाल, राम राम, सलाम।